और बढ़ते हैं आगे खबर लखना उसे है तुछ력 तो पाए सर्द रातों में कोई भी खुले आसमान में ना सो पाए सडक किनारे खुले में सोने वालों को रैंड बसेरा लाएं और रैन बसेरों में ठहरने के बहतरीन इंतजामात होने चाहिए ये निर्देश दिये है रात में पुलिस पेट्रोलिंग पर विशेस जोर दे सीम ने ये भी कहा है रैन बसेरों में साफ सफाई का ध्यान रखा जाए सीम ने कहा है क्योंकि थंड बढ़ रही है और सीम योगी आदितनात ने ये निर्देश दिया है कि किसी को भी कोई दिक्कत ना हो और रैन बसेरों को सभी जो है की विवस्थाएं उपलब दिकर आई जाए तो रैन बसेरों में साफ सफाई का विशेश ध्यान रखा जाए ये कहा है सीम योगी आदरतनात नहीं लखनाउ से बड़ी कबर आपको बता रहे हैं सीम योगी ने रैन बसेरों को लेकर निर्देश दिये हैं कि कोई भी सर्द हवा में खुले आसमान में ना सोई इसका पूर्ण रूप से ध्यान रखे सभी रैन बसेरों में साफ सफाई की वेवस्ता हो और उनके लिए कंबल का इंतिजामात किया जाए यानि की विशेश तोर पर सभी तरह की वेवस्ताई की जाए सर्द रातों में कोई भी खुले आसमान में ना सो पाए क्योंकि जिस तरह से थंड बढ़ रही है कड़ाके की थंड जो है कि वो बढ़ रही है जिसको लेकर सीयम योगी आदितनात ने अधिकारियों को हिदायत दी है कि रैन बसेरों में पूरी वेवस्ता की जाए रात में पुलिस पेट्रोलिंग पर विशेश जोर दे ये भी कहा है सीयम योगी आदितनात ने यानि की कड़े हिदायत दी है रैन बसेरों में साफ सफाई का ध्यान रखा जाए क्योंकि सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है थंड भी बढ़ने लगी है और बहुत सारे ऐस सारा लोग होते हैं जिनके पास कंबल नहीं होता या फिर उनके पास विवस्ताई नहीं होती है जिसके कारण वो मजबूर होते हैं खुले में सोने के लिए और ऐसी विवस्ता ना हो यानि कि किसी को भी खुले में सोने के लिए मजबूर ना होना पड़े इसके लिए मुख पेट्रोलिंग पर विशेश जोर दे सडक किनारे कोई भी खुले में ना सोई इसका विशेश ध्यान रखे रैन बसेरो में ठहरने के लिए पूरे इंतजामात किये जुआ है रात में पुलिस पेट्रोलिंग पर विशेश जोर दे ये भी कहा है सीम योगी आदितनात ने तो लखनव से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सीम योगी आदितनात ने अधिकारियों को सक्त हिदायत दी है और कहा है कि रैन बसेरो में साफ सपाई का इंतजामात करे विशेश तोर पर वहाँ पर जो विवस्थाएं होनी चाहिए उन विवस्थाओं को करे और रात में प संदीप मिश्ट्रा हमारे साथ लखनाव से लाइव जुड़ चुके हैं संदीप किस तरह की विवस्थाएं की गई है क्योंकि थंड का मौसम बढ़ रहा है और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो मजबूर होते हैं खुले में सोने के लिए